नमस्कार, मैं हूं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं News24. तो Bihar के अंदर सियासी पारा हाई है और Bihar की राजनीति के एक जाने माने चेहरे Pappu Yadav जी आज हमारे साथ जुड़े हैं। जन अधिकार पार्टी लोकतांत्रिक के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। पप्पू जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका News24 पर।
जी बहुत बहुत नमस्कार। मकर संक्रांति की आप सबको बधाई, ढेर सारी शुभकामनाएं।
जी Pappu Yadav जी, बक्सर में किसानों के साथ जो कुछ भी हुआ उसके बाद आप वहां पर गए मिलने के लिए, क्या कुछ सांत्वना देके आए हैं?
देखिए, दो तीन बात समझिए। किसान का मतलब आप देश में पहले आप ये चीजों को देखिए। नौ महीना किसान धरना पर बैठे, पूरा देश पूरी दुनिया का सबसे ऐतिहासिक आंदोलन संघर्ष रहा है। इतना शांतिप्रिय आंदोलन कभी दुनिया में नहीं हुई।
हम्म
और 900 से ऊपर किसान मरे। क्या हुआ? एमएसपी लागू हो गई। क्या हुआ? तेरा वादा, वादा तेरा वादा।
हम्म
आप विदर्भ जाइए, आप बुंदेलखंड जाइए, आप छत्तीसगढ़ जाइए, आप जहां जाएंगे किसानों के साथ कभी आपने इंसाफ देखा है?
हम्म
किसानों की मदद करते किसी को देखा है?
Pappu Yadav जी, किसानों की हालत इस देश के अंदर कृषि प्रधान देश कहा जाता है और लगभग हर साल दस हजार से ज्यादा किसान आत्महत्या कर लेते हैं।
क्या खेती को उद्योग के दर्जा पर कभी किसी पार्टी
इस देश की सच्चाई है ये। तो इसमें कोई आ, आ, जो जो कुछ बक्सर के अंदर हुआ उसको लेकर आप वहां पर गए तो किसानों को लेकर आपने क्या सांत्वना दी? Bihar के किसान को क्या सांत्वना देके आए?
मैं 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 वही मैं वही बात आपको कह रहा हूं, मैं वही बात आपको कह रहा हूं कि नाइजीरिया से भी ज्यादा गरीब हम हैं और पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका से भी ज्यादा आत्महत्या हमारे देश में होने लगी।
हम्म हम्म
बक्सर का सवाल नहीं है, सवाल है Bihar या अन्य स्टेट का। Bihar में लगभग मैं समझता हूं तीस सालों से, चालीस सालों से पूंजी निवेश जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर होना चाहिए बंद फैक्ट्री पर नहीं हुई।
हम्म
ना कोई नई फैक्ट्री आई, ना ही हम फूड प्रोसेसिंग पर काम किए किसानों पर, ना मखान पे, ना मक्का पे, ना धान पे।
हम्म हम्म
और गन्ना जो बत्तीस अड़तीस प्रतिशत हम भारत को देते थे, अट्ठाईस प्रतिशत पर आए, फिर हम Pappu Yadav जी, ये सारी बातें सही हैं, तेरह चौदह प्रतिशत से नीचे आ गए चीनी देने में।
सही है, मैं आपकी सारी बातें मान रहा हूं। Bihar की प्रति व्यक्ति आय जो है तीस हजार रुपए के आसपास है सालाना।
लेकिन लेकिन जो जो वही बात मैं कह रहा हूं, मैं वही बात कह रहा हूं,
मैं सारी बातें मान रहा हूं। मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूं कि Pappu Yadav किसानों के हित में सिर्फ बात कर रहे हैं या फिर कुछ काम भी कर रहे हैं?
जो बक्सर की घटना है ना,
अपनी तरफ से Pappu Yadav क्या एफर्ट्स डाल रहे हैं कि किसानों की हालत Bihar के अंदर सुधरे, मैं ये जानना चाह रहा था।
जो नहीं नहीं नहीं
जी
देख, देखिए, आप आदि किसानों की हालात की चिंता होती है हम सबको, तो आप जरा सा याद करिए, यूरिया, पोटास और खाद लाइन में लगते हैं, लाठियां चलती हैं हम पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
केंद्र हमें जो हमारा आवंटन है वो हमें केंद्र नहीं कर पाता, हमें नहीं देता है।
हम्म।
अब जो बक्सर की घटना है इसको हम ऐसे आपको बताना चाहेंगे। Bihar में कई कारण है जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां नहीं आती है, बड़े उद्योग नहीं आते हैं, एनटीपीसी नहीं आती है।
हम्म।
उसके सबसे बड़े कारण है कि जो जमीन अधिग्रहण का मामला है वो बहुत बेहतर नहीं है। जो मुआवजा का मामला है Bihar का, केंद्र हमेशा चूंकि Bihar के साथ सौतेलेपन का व्यवहार करती है, जिसके चलते हम अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत कुछ नहीं कर पाते हैं।
हम्म। हम्म।
नतीजा होता है जब हम किसी चीजों को लगाते हैं और जब किसान से बात करते हैं, पहले तो आप ये समझिए कि Bihar में और देश में किसान अब नहीं बचे हैं, बटेदार हैं, दयानी मजदूर हैं, बंधुआ मजदूर हैं, दो बीघा
हम्म। नहीं, बिल्कुल ठीक बात है। Pappu Yadav, मैं Pappu Yadav जी, मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा था कि Pappu Yadav जी की जो राजनीति है उससे किसानों को कोई फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
उसी
नीतीश कुमार पर आप, क्योंकि वो दशकों से Bihar में मुख्यमंत्री हैं, क्या नीतीश जी के ऊपर आप दबाव बना पा रहे हैं अपनी राजनीति करके या फिर कह के?
मैं वही बात बता रहा हूं आपको जी। नहीं, मैं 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 देखिए, मैं एक बात आपको बहुत क्लियर दो तीन बात बता दूं।
हम्म।
पहला, मैंने कहा कि जमीन अधिग्रहण को लेके चाहे रोड का मामला हो, एनएच का मामला हो, चाहे किसी एनटीपीसी या किसी फैक्ट्री लगाने का मामला, एक तो हम लगा नहीं पा रहे हैं। जब लगता है तो जब हम वादा करते हैं, तेरह चौदह के वादा हुआ था कि हम आपको 26 लाख या छत्तीस छब्बीस लाख या 28 लाख रुपया हम लगभग आपको मुआवजा देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसान को वह रेट भी नहीं मिली, किसान परेशान रहा। फिर आपने कहा कि आपके बच्चों को हम इसमें रोजगार देंगे, उससे भी किसान का परिवार बिल्कुल अलग थलग पड़ गया।
हम्म। हम्म।
फिर आपने कहा हम यहाँ स्कूल खोलेंगे, हम यहाँ होटल खोलेंगे, हम यहाँ बड़े बड़े बिग बाजार बनाएंगे जिससे आपका रोजगार डेवलप करेगा।
हम्म। हम्म।
तो सारे सपने जब, उम्मीदें, विश्वास जब खत्म होने लगे तो हम वर्तमान में जो जमीन का रेट है, वर्तमान समय में जो उस इलाके में जमीन है, हमने उस पर हम शुरू कर दिए कि हम तेरह चौदह के मुआवजे से नहीं, वर्तमान में आप हमको जो रेट है उससे मुआवजा दीजिए।
हम्म।
चूंकि लगभग किस, जो किसान जिसको कहते हैं उसकी जमीन ऑक्यूपाई हो चुकी है, तो लगातार अस्सी पचासी दिनों से कई सवालों को लेकर के धर, धरना प्रदर्शन हो रहा था।
हम्म।
आप इसको ऐसे देखिए, मैं आपको बहुत गंभीरता से बात बताना चाहूंगा कि कहां थी सरकार।
Pappu Yadav जी कितनी बार मिलने गए किसानों से, और किसानों की जो समस्या थी, उनकी जो आवाज थी, उसको और बुलंद करके पटना तक पहुंचाने की कितनी कोशिश की?
एक मिनट पहले पहले सर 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 मेरी बात तो मेरी बात तो सुनिए।
जी।
मैं मैं वही बात आपको बता रहा हूं, आप हमारी घटनाक्रम को देख लीजिए, आपको उससे पता चल जाएगा कि नेपाली नगर, राजीव नगर में गोली पत्थर चली, हम वहां थे, जिसके चलते नेपाली नगर बचा।
हम्म हम्म हम्म
इस Bihar में जब कहीं भी किसान या किसी ऐसे तरह के संकट होते हैं, चाहे नदी का कटाव से हो, मामला हो, Pappu Yadav जब हम गए वहां, और इसके पहले भी जब धरनार्थी वहां बैठे थे, तो मैं आपको क्लियर आपको बताऊं कि वहां के एमपी, वहां के एमएलए, वहां के उस इलाके के बड़े बड़े लोग जो विपक्ष के नेता रहे हैं, जो अभी सत्ता में हैं, उसी इलाके से चुनाव लड़ते हैं, जो सरकार में अभी है, राजद के अध्यक्ष हैं, कई बार उस इलाके में कई तरह के संकट आए, पानी के सवाल को लेकर, धान के सवाल को लेकर के।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
तो जो अभी जो संकट आया उसमें जो संकट है वो क्या है उसको थोड़ा सा सर नहीं समझिएगा तो दिक्कत आएगी।
हम्म बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं पूरा आ, मैं मैं रिसर्च करके आया, जब मैंने देखा ट्विटर पर जो आपने आ, सबसे ऊपर पिन करके एक तस्वीर लगा रखी है 2020 की, और आप एक बच्चा है उसके आगे हाथ जोड़ रहे हैं, बच्चा भी हाथ जोड़ रहा है, और आपने लिखा है कि कल के भविष्य को मैं क्या जवाब दूं। वो शायद बाढ़ की स्थिति रही होगी जब वो फोटो खींची गई। तमाम चीजें हैं, Pappu Yadav सड़कों पर भी उतरते हैं, लेकिन उनको समर्थन नहीं मिलता। चुनाव में समर्थन क्यों नहीं मिल पाता है Pappu Yadav को?
सर सर बुद्ध को भारत नहीं छोड़ना पड़ा। मैं ये बात बाद में करूंगा, पहले मैं आपको ये बताऊं, Bihar को गुंडा टैक्स, नेता टैक्स, दरोगा टैक्स, थाना टैक्स, इनकम टैक्स, रंगदार टैक्स, अपराधी tax, mafia tax, sale tax,
हम्म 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 हम्म
ये आप वहां जाकर के पता करिए कि वहां एनटीपीसी में ठेकेदारी कौन कौन कर रहे हैं। वर्तमान वहां के जो एमपी हैं, मंत्री हैं, उनकी पत्नी डेढ़ करोड़ रुपया चंदा वहां से ले गई, आप ये पता कर लीजिए।
हम्म हम्म
सात सात करोड़ रुपया एक जग में उस एनटीपीसी से लिया गया, आप वो दिखवा लीजिए।
हम्म
सारे माफिया, सारे दलों का माफिया वहां पर, आप वहां पता करिए, वहां के पूर्व के सीईओ, वर्तमान सभी लोग मिलकर सारा का सारा किसानों, जितने लोग हैं वहां, वहां के एनटीपीसी के मैनेजमेंट ने क्या किया, जितने जाति के गुंडे माफिया थे सभी को वहां ठेक, वहां ठेकेदारी दे दी।
हम्म ठीक है, आपके सारे आरोपों को हम मान रहे हैं, ये सारे आरोपों को हम मान रहे हैं। मैं ये पूछ रहा हूं कि राजनीतिक तौर पर, क्योंकि Pappu Yadav एक पार्टी भी चलाते हैं अपनी, तो Pappu Yadav को समर्थन क्यों नहीं मिलता? जनता उनको वोट क्यों नहीं करती है?
सर, किसको समर्थन मिला इस दुनिया में? शिव को जहर नहीं पीना पड़ा। गुरु गोविंद के दोनों बच्चे चिनार में चुना गए, दो शहीद हो गए। बुद्ध को आज तक मान्यता भारत में मिली। किसी के घर में बुद्ध की तस्वीर है कि सिर्फ दलित के घर में?
तो आप कह रहे हैं ये संघर्ष का वक्त है आपके लिए।
राम को वनवास नहीं जाना पड़ा। सर, मैं एक बात आपको बता दूं, परिस्थितियां, विचारधारा और मुद्दे हीरो बनाते हैं सर, दुनिया नहीं बनाती, जनता नहीं बनाती है सर।
हम्म।
आप, हम जब कोई काम करते हैं, बाढ़, कोई भी बाढ़ उठा के देख लीजिए सर।
अच्छा ठीक है, आपने मुद्दे की बात की तो एक मुद्दा ये भी, हम्म।
सर कोई पहले तो मेरी बात एक मिनट सुन ले सर।
जी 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 बताइए बताइए बताइए।
आप कोरोना या पटना बाढ़ या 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 Bihar की कोई त्रासदी, कुसार त्रासदी में हम मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट को चार करोड़ रुपया सर अपने चेक से दिए थे।
हम्म। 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 हाँ।
चार करोड़ सर अपना पर्सनली निजी।
हम्म। हम्म।
आप कोरोना में सर चौंतीस चौंतीस करोड़ रुपया बच्चों को लाना, ट्रेन भेजना, बसों से लाना, मजदूरों के अकाउंट में डालना, एक एक लोगों को रेमडेसिविर पहुंचाना, ऑक्सीजन पहुंचाना।
हम्म। नहीं, मैं तो वही बात कर ही रहा हूं कि आप, आप जनता के बीच में मौजूद हैं और जनता की सेवा भी कर रहे हैं, बावजूद इसके आपको समर्थन नहीं मिल रहा है, ये अपने आप में एक हैरान करने वाली बात है। हालांकि आप उसका आ, पूरे खुले तौर पर जवाब नहीं दे रहे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन Bihar के शिक्षा मंत्री ने जो बयान दिया आ, उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
सर एक बात, एक बात कहूं सर, एक बात बोलूं सर, एक बात बोलूं अंतिम, एक बात पहले तो मैं बता दूं सर, केरल और मिक्सअप स्टेट दिल्ली नहीं है कि पूरे देश के लोग वहां हैं।
जी जी जी। हम्म। हाँ।
हम लंबे लंबे लंबा ख्वाब दिखा करके, सपना बेच करके, हम केरल और साउथ में नहीं है कि पैसा या विचारों पर राजनीति हो जाए।
हम्म। हम्म।
हिंदी पट्टी में सर कभी साम दाम दंड भेद, कभी कल छल बल और जाति नफरत।
हम्म।
सर हम क्या करें, हम भी गाली गलौज शुरू करें राजनीति सत्ता के तुरंत, मतलब एकदम जल्दी से किसी भी सत्ता और राजनीति के लिए ना सर।
हम्म। हम्म।
आप देखिएगा एक एक्सपर्ट कॉलेज का लड़का रा, राहुल गांधी को पप्पू बनाने में जिसकी दादी ने बत्तीस गोली खाई, पिता बम से उड़ गए।
हम्म। हाँ।
सेकेंड बार मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने तो राहुल गांधी जी चाहते तो बन सकते थे, सभी लोग चाहते थे, राहुल गांधी जी ने रिफ्यूज किया और तब छह क्लास आठ क्लास वाले व्यक्ति ने पप्पू बना दिया।
हाँ। चलिए, Pappu Yadav जी ने कांग्रेस की बात छेड़ी है तो Pappu Yadav जी, कुछ लोग ये कहते हैं कि आप सेफ गेम खेलते हैं।
आज उनको तीन हजार छह सौ किलोमीटर। सर,
आप कह, आप सेफ गेम खेलते हैं क्योंकि आपकी जो पत्नी है वो राज्यसभा की सांसद हैं, तो आप सेफ गेम खेलते हैं। अपनी पार्टी बनाकर आप एक तरफ जो है आरजेडी हो, जेडी हो, सबको घसीटे में लेते हैं, दूसरी तरफ आप सेफ गेम भी खेलते हैं, ये कहा जाता है।
सर, सर, सर भगवान सर पहले तो मैं आपको बता दूं, आप तीन क्वेश्चन कर चुके।
हाँ।
Pappu Yadav ही है, यदि मैं बेबाक शब्दों के लिए ना जाना गया होता और लगातार अपराधी माफिया या नेताओं और इनके नेक्सस के खिलाफ हम नहीं होते, हम भी कहीं ना कहीं कंप्रोमाइजिंग एटीट्यूड हमारी भी धूर्तई होती, दुष्टई किए होते।
हम्म। हाँ।
राजनीति में दुष्टई, धूर्तई, चालाकी, चतुराई, दोगलई ये बहुत मायने रखने लगा है इन नेताओं के बीच।
हम्म। हम्म।
सर हम भी किसी न किसी केंद्रीय मंत्रिमंडल में होते। जो आप लोगों का आशीर्वाद है और जो दुनिया में एक बेटे के तरह हमने हमेशा लोगों के परछाई की तरह हम रहे, जहां हमने कभी किसी जाति धर्म मजहब चाहे कोई मुद्दा हो, एनआरसी हो या ईश्वर का, जैसे आपने अभी पूछा रामायण का मुद्दा, अभी आपने
लेकिन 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 Bihar सरकार के मंत्री तो बता रहे हैं कि रामचरितमानस में एक चौपाई है जिसमें ऐसा ऐसा जिक्र है, उसको लेकर Pappu Yadav क्या सोचते हैं?
सर मैं एक बात बोलूं, मैं एक बात बोलूं, आप किसी भी शब्दों का कई इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं।
जी। जी।
Pappu Yadav की भूमिका क्या होनी चाहिए, हमारी जिम्मेदारी तय होनी चाहिए।
हम्म।
जब मंत्री जी किसी भी संदर्भ में कोई बात रखते हैं, जो लगातार एक बार नहीं, ये बातें दुनिया में संत रविदास से लेके वाल्मीकि से लेके, रचना वाल्मीकि ने की ना रामायण की, और तुलसी कृत रामायण कहा जाता है और रामचरितमानस कहा जाता है।
हम्म। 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 हाँ।
सर कोई भी ग्रंथ, कोई भी गीता, कुरान, बाइबिल ग्रंथ, जो भी कोई भी महापुरुष, शिव हो, नानक हो, बुद्ध हो, कबीर हो, चाहे राम हो, रहीम हो, मोहम्मद हो, गुरु गोविंद हो, महावीर हो, जो कोई महापुरुष, कृष्ण हो, आनंद मूर्ति जी हो, वाल्मीकि हो, रविदास, कोई भी महापुरुष सर हमेशा प्रेम की रचनाओं के लिए जाना गया, मानव कल्याण के लिए जाना गया।
हम्म। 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 हम्म।
सर जाति धर्म नफरत के आधार पर जब जब मानवता का शोषण हुआ है, नई नई विचारधारा आई, कभी बुद्ध आए, कभी राम आए, रहीम आए, कभी मोहम्मद आए, कभी इस्लाम आए।
ठीक है, आप ये कह रहे हैं सभी का सम्मान करना चाहिए, आप कह रहे हैं सभी का सम्मान करना चाहिए।
सर इसीलिए बिल्कुल मेरी बात तो सुनिए सर, मेरा कहना यह है कि शब्दों में हम किसी बात को लेकर के संदर्भ में बोलना या फिर होल रामायण में कोई कह दे कचरा है कुछ, अरे भैया भगवान राम ने तो नहीं ना लिखा रामायण, वाल्मीकि जी ने लिखा, बाद में उसको तुलसी कृत रामायण की गई।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। ठीक है, ठीक है।
तुलसी जी एक प्रकांड विद्वान हो सकते हैं, क्या तुलसी जी से कोई भूल यदि हुई हो, कोई विद्वान, कोई जीनियस से कोई एक शब्द या, या उस शब्द का अनेक अर्थ आप निकालने लगिए।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है। आखिर में आखिर में आखिर में एक सवाल, छोटा सा जवाब चाहूंगा। Bihar में जातिगत जनगणना हो रही है, उसको लेकर आप क्या सोचते हैं?
Sir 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 एक मिनट सर, क्या क्या बोले
हम्म। Bihar में जातिगत जनगणना हो रही है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
सर, आपने क्या पूछा?
छोटा सा आंसर चाहूंगा आपका।
सर, मेरा दो आंसर है इसमें।
जी बताइए।
पहला आंसर यह है कि जिस भी मंत्री को जो भूमिका दी गई है, पहले मैं कहूंगा कि बीएसएससी का पेपर लीक, कैलेंडर को आप लाइए।
हाँ। हाँ। हम्म
आप अपनी भूमिका के लिए क्यों नहीं जाने जाते हैं? आप अपनी दुकान चलाने के लिए, चर्चाओं में रहने के लिए किसी जाति को गाली, किसी धर्म को गाली, किसी मजहब को, आप बीजेपी के तरह एक्ट, गिरिराज जी, अश्वनी चौबे, इन लोगों के तरह एक्ट क्यों करने लगे हैं आप लोग?
हाँ। हाँ। हम्म हम्म
चाहे वो राजद के अध्यक्ष हो, इन लोगों को जाना चाहिए बक्सर, जगदानंद सिंह बाप बेटा को बक्सर जाना चाहिए, पहले समाधान वहां निकालिए, मुआवजा दिलाइए।
हम्म हम्म हाँ। ठीक है
आप एमपी का चुनाव लड़ते हैं, आप कचरा बता रहे हैं, आप जस्टिफाई करते हैं हर चीजों को।
ठीक है। जातिगत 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 जनगणना से खुश हैं कि नहीं? हाँ या ना? जातिगत जनगणना हो रही है, खुश है कि नहीं?
अब अब दूसरी बात, दूस, दूसरी बात, दूसरी बात, मैं सेफ गेम नहीं खेलता हूं।
पक्षधर रहे हैं आप भी। <laughs>
मैं कबीर हूं, मैं सुभाष चंद्र बोस की आइडियोलॉजी और आनंद मूर्ति की आइडियोलॉजी मानता हूं।
चलिए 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 चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
मैं बेबाक हूं।
ठीक है ठीक है, मैं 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 बिल्कुल बिल्कुल समझ गया।
जाति जनगणना के मामले में नहीं, जाति जनगणना के मामले में बता दूं
आप जो सेफ गेम वाली बात जो सोशल मीडिया पे लोग करते हैं उसको आप नकार रहे हैं।
एक सेकेंड, नहीं नहीं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।